प्रथम दृष्टि में सामान्य लोगों के लिए बड़ा ही मुश्किल होता है फल का त्याग कर देना। उन्हें तो लगता है ये तो असंभव बात है, ये हो कैसे सकता है, हम तो काम ही फल के लिए करते हैं, हम तो काम ही धन के लिए करते हैं, पद के लिए करते हैं, चीजों के लिए करते हैं, ये भगवान श्री कृष्ण समझा क्या रहे हैं? उन्हें नहीं समझ आता। उन्हें कैसे समझ आए? वो एक्सट्रीमिस्ट होते हैं, अतिरेकी होते हैं। वो कभी भी अपने कर्म को ठीक से नहीं करते, उन्हें सिर्फ फल की इच्छा होती है। सामने है टारगेट, बस भाग पड़ते हैं। राग द्वेष से युक्त होती है उनकी बुद्धि, प्रिय वस्तु को पाने के लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं। शुभाशुभ कोई भी कर्म करना पड़े, सब कर्म करेंगे। जैसे सामने आइसक्रीम रखी हो और छोटे-छोटे बच्चे बैठे हों, अब सब बच्चे वो आइसक्रीम चाहते हैं, सब दौड़ रहे हैं उस आइसक्रीम के पीछे। जब वो आइसक्रीम मिल गई तो खुशी मिल जाती है, नहीं मिली तो बड़ा दुख होता है। अब उस आइसक्रीम के लिए कुछ भी करना पड़े, भागना पड़े, दूसरे को धक्का देना पड़े, गिराना पड़े, वो सब काम होते हैं। तो ऐसे ही जो लोग सिर्फ धन चाहते हैं, पद चाहते हैं, जो लोग चीजें चाहते हैं संसार की, वो भी क्या करते हैं, कोई व्यक्ति उनके मार्ग में आ जाए तो उसे बाधा समझकर हटा देते हैं। उनकी जिंदगी में बस चीजें, वस्तुएं, पदार्थ की इंपॉर्टेंस है, व्यक्ति की इंपॉर्टेंस नहीं है। वो उस जर्नी को जीते नहीं है, बस उस लक्ष्य को पाने के लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं। कैसा भी कर्म करना पड़े, नीच से नीच कर्म करना पड़े, सब करने को तैयार हैं, परंतु वो अपने आप को नहीं सुधारते। ऐसे व्यक्ति का अंतःकरण कैसा होगा? ऐसे व्यक्ति के अंतःकरण में काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या सब होते हैं। अगर वो व्यक्ति कितना कहे कि मेरे अंदर तो ईर्ष्या नहीं है, ईर्ष्या होगी। जब आप चाहते हैं उस फल को, वो सामने पड़े हुए फल को, और दूसरा व्यक्ति भी दौड़ रहा है, आपको ईर्ष्या होगी, आपको लगेगा वो मेरे से आगे कैसे भाग रहा है, तो ईर्ष्या होने लग जाती है। ऐसा व्यक्ति अगर धार्मिक क्षेत्र में भी आता है तो ये सोचता है मैं ही महान हूँ, दूसरा तो बिल्कुल बेकार है, दूसरे को हेय दृष्टि से देखने लग जाता है। तो सत्वगुणी पुरुष के यहाँ लक्षण बताए गए, अब हम उसे जानें। सत्वगुणी पुरुष के लक्षण क्या है? ऐसे व्यक्ति के हृदय में, अंतःकरण में काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या नहीं होते। विवेकवती बुद्धि होती है, विवेक का जागरण होता है।
ऐसा विवेक जो सही और गलत को काट कर रख देता है, आपको तुरंत समझ आ जाता है ये गलत ये सही, मुझे कहाँ जाना है, मुझे सही तरफ जाना है, तुरंत अपना ऑप्शन ले लेगा। ऐसा व्यक्ति आत्म अनात्म में भेद देखता है। अनात्म उपाधियां हम जानते हैं, हमने गीता में पढ़ी हैं, सांख्य योग में हमने इसे जाना था कि अनात्म उपाधियां क्या हैं। ये शरीर, सेंसेस, मन, बुद्धि, ये सब अनात्म उपाधियां हैं, यानी कि ये सब नश्वर हैं, ये सब हमारे ऊपर आरोपित हैं, हमें हमारे ऊपर थोपी हुई हैं। ये जो आरोपित हैं, हम इनके साथ तादात्म्य करके ही संसार के कार्य करते हैं और फिर ये सोच लेते हैं कि इनके धर्म हमारे हैं। अब इनके धर्म क्या है? इनका धर्म है जन्म मरण, क्षुधा तृषा। इनका धर्म क्या है? शोक मोह। हम इन्हें अपना धर्म समझते हैं, परंतु आत्मा का धर्म आनंद होता है। आत्मा का धर्म शोक नहीं होता, मोह नहीं होता, क्षुधा नहीं होती, जन्म मरण नहीं होता, तृष्णा नहीं होती। तो आप अनात्म उपाधियों से तादात्म्य नहीं करते। जो इस ज्ञान को प्राप्त करता है वो तादात्म्य नहीं करता, यानी कांटेक्ट नहीं करता, परंतु जो इस ज्ञान को प्राप्त नहीं कर पा रहा है वो कांटेक्ट करके, तादात्म्य करके उसी को मानता है। यानी अविवेकी मनुष्य मन की वृत्तियों के साथ तादात्म्य करता है। हम जानते हैं मन की वृत्तियां अलग-अलग तरह की होती हैं, किसी की प्रवृत्ति किसी तरह की होती है, किसी की किसी तरह होती है। विवेकी जन मन को साक्षी भाव में रखता है। दूसरा जो लक्षण है सत्वगुणी पुरुष का, वो होता है मेधा शक्ति, यानी कि वस्तु को उसके यथार्थ में जानना, मिथ्या भाव का त्याग कर देना, अपने बोध, अपने अवेयरनेस में आ जाना, और साथ ही साथ इसे कहा जाएगा कि किसी वस्तु को समझकर युक्ति युक्त विचार करना, यह बुद्धि मेधा शक्ति कहलाती है। इसके अंदर धारण करने की शक्ति और स्मरण की शक्ति भी आती है, यानी कि हम ग्रास्पिंग पावर हमारी कितनी है और रिकॉलिंग पावर हमारी कितनी है, हम कितना जल्दी चीजों को ग्रास्प कर लेते हैं। कई लोगों की बहुत हाई ग्रास्पिंग पावर होती है, एक बार में बताओ बात समझ आती है, और कई लोगों को समझाते रहिए, रोज सेम लेक्चर दीजिए, वो तो समझना ही नहीं चाहते। तो मेधा शक्ति सत्वगुणी पुरुष के अंदर होगी, ऐसा व्यक्ति मेधावी होगा। तो उसके अंदर क्या चीजें होती हैं मेधावी मनुष्य के अंदर? मेधा शक्ति, और साथ में और कौन से तत्व होते हैं? वो अपने आनंद स्वरूप में वास करता है, उसको समझता है, एक चीज। दूसरी, वो अपनी उपाधियों के साथ, उपाधियां क्या हैं हम जानते हैं, उपाधियां शरीर, मन, बुद्धि, अपनी उपाधियों को समझता है जिसके द्वारा जगत में व्यवहार होता है। मन के द्वारा व्यवहार होता है, शरीर के द्वारा, बुद्धि के द्वारा। साथ ही साथ वो अपने कर्म क्षेत्र को समझता है। देखिए, जो व्यक्ति अपने स्वभाव को जान गया, जो अपने अंदर उतर आया, वो अपने कर्म क्षेत्र को नहीं समझेगा, वो तो सबसे पहले समझेगा। उसे पता है मेरा स्वभाव, मेरा स्वधर्म, मेरा नियत कर्म, मेरा चातुर्वर्ण्य, ये सब हमने समझा हुआ है। ये क्या है, उसके अकॉर्डिंग कर्म क्षेत्र उसका हो जाता है। वो अपने कार्य क्षेत्र को चुनता है और ठीक से जीवन को जीता है। ये नहीं कि है तो वो डॉक्टर और कर कोई और काम रहा है। वह व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र को चुन लेता है, कर्म क्षेत्र को चुनता है। साथ ही साथ जगत में व्यवहार कैसे रखना है, किसके साथ कितना क्लोज होना है और किसके साथ एक दूरी बना के रखनी है, डिस्टेंस बना के रखना है। जब व्यक्ति अविवेकी होता है तो कर्तृत्व अभिमान से ग्रस्त होकर स्वयं को कर्ता मानता है। देहाभिमान, देह का अभिमान होता है कि ये देह मेरी है, ये मेरी देह सुंदर है, ये देह मेरी कर, कर्म करती है। तो और कर्तृत्व का अभिमान हो जाता है कि मैंने किया है, मैं करता। तो अविवेकी मनुष्य के लक्षण, और जो विवेकी है वो सिर्फ साक्षी भाव में कि मैं नहीं करता, करने वाली ये प्रकृति है। प्रकृति के गुण जो है वही बरतते हैं, यानी प्रकृति ही कर्म कर रही है, तो वो ऐसा जान लेता है। हमेशा ये याद रखिए, करने वाली प्रकृति ही है, हमेशा वही कर्म करती है। आत्मा साक्षी भाव में रहता है, वो सिर्फ देखता है। जब वो तादात्म्य करता है उपाधियों के साथ, तभी वह अपने आप को ये समझ लेता है, उसे भ्रम हो जाता है कि मैं कर रहा हूँ, परंतु वो नहीं करता, करने वाली प्रकृति ही होती है। यहाँ पर बोला गया कि चाहे शुभ फल हो चाहे अशुभ हो, जो व्यक्ति अपने में स्थिर रहता है। देखिए, हम बहुत चॉइसेस रखते हैं, हमारे बहुत सारे चॉइसेस हैं, हमारे अंदर यह भाव है मुझे ऐसा ही चाहिए। कई लोगों के बहुत स्ट्रॉन्ग लाइक्स एंड डिसलाइक्स होते हैं, मुझे तो ऐसा ही खाना चाहिए, मुझे तो ऐसा ही भोजन चाहिए, मुझे तो ऐसे ही वस्त्र चाहिए, ऐसा profession हो, ऐसा व्यक्ति हो, मेरे कोलीग्स ऐसे हो, मेरे मित्र ऐसे हो। बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग लाइक्स एंड डिसलाइक्स। जिंदगी ऐसी नहीं होती, जिंदगी जो आपने कहा है वैसे नहीं होगी, जिंदगी अपने हिसाब से होती है। कई बार ऐसा होता है कि आपकी इच्छा के विरुद्ध चीज आ गई, आप घर गए, खाना चाहते थे आप कुछ और और बना है कुछ और। आप अगर झगड़ा करने लग गए तो क्या होगा, वायलेंट फ्लक्चुएशंस प्राणों की होने लगती है आपके एनर्जी चैनल्स के अंदर। वो क्रोध का भाव, वो ईर्ष्या का भाव क्या करेगा, आपके अंदर एक विस्फोट पैदा करेगा और आपके अंदर कुड़न होगी, आपके अंदर ब्लॉकेजेस होंगे, आपको बीपी की प्रॉब्लम, आपको कॉन्स्टिपेशन प्रॉब्लम, कई लोगों को स्टमक की बहुत प्रॉब्लम होती है। वो इसलिए क्योंकि वो हर चीज को अपने अंदर होल्ड कर लेते हैं। जब हम बाहर कहीं चीजों को व्यक्त नहीं करते, अपने किसी गम को, अपनी किसी इच्छा को, वो सारी चीजें हमने होल्ड कर ली अपनी नाभि केंद्र में, जिसके कारण क्या हुआ, अब हमारे अंदर समस्या आने लगी।
तो जो सत्वगुणी व्यक्ति है वो चॉइसलेस हो जाता है, यानी कि जैसा परमात्मा दे, निरअहंकारिता, मेरे में कोई अहंकार नहीं है, मेरे अंदर कोई इच्छा नहीं है, जो परमात्मा की इच्छा वही मेरी इच्छा है, मेरी इच्छा ही वही होती है। तो अपने आप को परमात्मा का उपकरण बनाता है, यानी मेरी आंखें, मेरे हाथ परमात्मा के हैं, मेरा ये जो हृदय धड़कता है वो परमात्मा के लिए धड़कता है, परमात्मा ही उसे धड़काता है। तो ऐसा व्यक्ति अपने आप को उपकरण मान लेता है और उपकरण मानकर अपनी जिंदगी को जीना शुरू करता है। उसके अंदर अकर्ता भाव आएगा, यानी कि कर्ता भाव उसका गिर जाता है। और वो कब गिरता है? जब अहंकार का विलय होता है। आपके अंदर ईगो ही नहीं है तो अपने आप वह चीज गिर जाएगी। अब इसे कैसे साधेंगे ये समझते हैं। कैसे अहंकार इंसान का छूटता है। अहंकार छूटता है जब आप परमात्मा के उपकरण बन जाते हैं, यानी हम सब रंगमंच की कठपुतलियां हैं, पपेट्स हैं हम। परमात्मा ने रोल दिया है, कोई उपदेश कर रहा है, कोई श्रोता है सुन रहा है, कोई बिजनेसमैन है, कोई व्यक्ति साइकियाट्रिस्ट है, कोई व्यक्ति आई सर्जन है, कोई व्यक्ति हॉस्पिटल चलाता है, कोई व्यक्ति कोई और काम करता है, कोई पेंटर है, कोई घड़ा बना रहा है। जो काम दे दिया, ये मंच मिला हुआ है इस धरती लोक में, इस मंच पे अपने काम को अच्छे से कीजिए। जो बताया भगवान ने उसे ढंग से कर लीजिए। आप बच्चों का पालन पोषण घर पे करते हैं, उसे ठीक से कीजिए। आपको ऑफिस में काम करना होता है, उसे ढंग से कीजिए। कुड़ कुड़ के मत कीजिए। कुड़ कुड़ के जो लोग करते हैं, क्रिप करते हुए, इरिटेट करते हुए, अपने आप को कोसते हुए, सिचुएशंस को कोसते हुए, मेरा तो भाग्य ही ऐसा है, मेरी तो ये दशा है, मेरे को तो इस एस्ट्रोलॉजर ने ये बता रखा है, ऐसी ऐसी बातों में जो लोग पढ़ते हैं कभी खुश नहीं रहते। किसने क्या बताया है, क्या भाग्य में है, वो तो परमात्मा जानता है। आप कहाँ से प्रिडिक्ट करने वाले हो गए, उसे छोड़िए। आपने कर्तापन का त्याग करना है, उपकरण बन जाइए। आप समझ लीजिए आपको कर्तव्य दिए हैं, उसे ढंग से कीजिए। साथ ही साथ याद रखिए, कर्म का त्याग नहीं हो सकता, एक क्षण भी नहीं हो सकता। हमारा सांस लेना, हमारा बोलना, उठना, बैठना सब कर्म में आता है, आप उसे नहीं छोड़ सकते। क्या किया जाए? निमित्त बन जाइए, उपकरण बन जाइए, परमात्मा का उपकरण। जैसे एक खूंटी लगी हुई होती है घर में, आप उसके ऊपर अपने कपड़े टांग देते हैं। खूंटी कभी ये नहीं कहती कि आज मुझे यही ड्रेस चाहिए या मुझे ये कोट ही मेरे ऊपर टंगे जिसके अंदर पैसे हों, बिना पैसे वाला कोट हमें नहीं चाहिए। खूंटी कभी नहीं कहती। तो जब हम उपकरण बन गए, परमात्मा सफलता देगा तो परमात्मा सफल हुआ, और परमात्मा फेलियर देगा तो परमात्मा फेल हुआ, मैं बीच में नहीं हूं।
तो ऐसा व्यक्ति हर चीज का त्याग करता चला जाता है और अपने आप को फ्री करता चला जाता है, यानी कि वो परमात्मा का ही बन गया, फल की आशा नहीं करता, कोई आसक्ति उसको बांधती नहीं है। तो अपने मन ही मन में संतुष्टि का भाव लिए हुए, यानी जो परमात्मा करा दे, परमात्मा जो कराए। यहाँ भगवान त्रिविध फलों की बात भी करते हैं। तीन तरह के फल मिलते हैं। एक होता है कामना से प्रेरित, एक होता है जब हम परमात्मा पे सब छोड़ के करते हैं, और एक होता है जब मिश्रित होता है, मिक्स फल आता है। कामना से जब भी कोई कर्म किया जाता है, उस कर्म की लकीर पत्थर की लकीर होती है। मैंने ये इच्छा की, मैंने ये कर्म किया, अब वो पत्थर की लकीर बनी, यानी वो हमारा संस्कार बन गया, फल बन गया, अब वो हमें मिलेगा ही मिलेगा। जब हम परमात्मा पे सब कुछ छोड़कर चलते हैं तो जो लकीर बनती है, लकीर तो तब भी बनती है, पर वो ऐसी बनती है जैसे पानी में आप उंगली लगाते हैं तो जो लकीर बनी थोड़ी देर के लिए बनी और मिट गई, तुरंत मिट जाती है। तो जो परमात्मा पे सब छोड़ देते हैं, जैसे कबीर क्या करते हैं, कहते हैं कि बड़ी जतन से ओढ़ी चदरिया, राम नाम की ओढ़ी चदरिया, फिर जो की जो धर दीनी चदरिया। परमात्मा की चदरिया, कर्म की चदरिया हम ओढ़ रहे हैं, बड़े जतन से ओढ़ते हैं, लेकिन जब वापस करना पड़ेगा इस देह को तो हमने उसको वापस भी कर दिया। तो आप जो कर्म कर रहे हैं, जब परमात्मा पे सब कुछ अर्पित करके कि मेरे परमात्मा ही मेरे सब कुछ हैं, मेरी सांस लेना भी परमात्मा के लिए, मेरे हृदय का धड़कना परमात्मा के लिए, मेरा भोजन करना परमात्मा के लिए, मेरा देखना परमात्मा के लिए, मेरा चलना परमात्मा के लिए, ऐसा साक्षी भाव साधिए। क्योंकि जो हम गीता में पढ़ रहे हैं उसकी प्रैक्टिस भी कर ली जाए। चलते चलते ये भाव रहे कि मैं थोड़ी ना चल रहा हूँ, मेरे अंदर वह परमात्मा की शक्ति मुझे चलाती है। मैं भोजन नहीं करता, वह भोजन वो परब्रह्म ही स्वीकार करता है। मैं नहीं सो रहा, परमात्मा सुला रहा है। ऐसा भाव जगा लीजिए। भगवान गीता में बार बार कहते हैं, कर्म करो परंतु फल की आशा छोड़ो, मेरे ऊपर सब कुछ छोड़ो, सब कुछ करने वाला मैं बैठा हूँ, मैं ही चला रहा हूँ सारा अस्तित्व, सारी कायनात, ये चांद सितारे, ये बड़ी बड़ी जितनी गैलेक्सीज हैं, नेबुलाज हैं, जो कुछ भी हमने साइंस में देखा है, जो कुछ भी हमने देखा है अंतरिक्ष में, सब कुछ परमात्मा चला रहे हैं, हमारे भाग्य चला रहे हैं, हमारी मुस्कान चला रहे हैं, हम कहाँ टेंशन लेकर बैठे हैं। सब कुछ परमात्मा पे छोड़िए, अपना कर्म ठीक से कीजिए, लेकिन ये मत कीजिए कि आप आराम से बैठ जाएं कि करने वाला परमात्मा है तो अब मुझे कुछ नहीं करना। नहीं, परमात्मा सब करते हैं, लेकिन प्रेरणा भी देते हैं कि परमात्मा के लिए करने योग्य कोई कर्म नहीं, फिर भी परमात्मा कर्म करते हैं। तो हम मनुष्य क्यों नहीं कर्म करते? हमें भी कर्म करना है, परंतु ऐसा कर्म जो फल आशा और फलासक्ति से मुक्त हो, क्योंकि कर्म में यही दो दोष माने गए हैं, इसी के कारण कर्म बंधन कारक बनता है। आप फल की आसक्ति और फल आशा का त्याग कीजिए, फिर देखिए, फिर आपका कर्म मुक्ति का कारक बनेगा।
हिमालय के उत्तुंग शिखरों ने मनुष्यों को बहुत कुछ दिया है और विशेष रूप से देवभूमि हिमाचल, जो फलों के लिए, फूलों के लिए और वहाँ के बहुत प्यारे लोगों के लिए प्रसिद्ध भूमि है। हिमाचल के मनाली वाले व्यास नदी के तट पर आप सबको साधना धाम आश्रम में हम लोग आमंत्रित करते हैं चांद्रायण के लिए। चांद्रायण तप वह तप है जिसके द्वारा हम अपने अनेक तरह के पाप पंक को धोने के लिए, अपने चित्त को निर्मल करने के लिए और अपना भावी जीवन उत्कृष्ट बनाने के लिए हमें अवसर मिलता है। एक तरह से जैसे कायाकल्प होता है, ऐसे ही मानसिक रूप से अपने चित्त को फिर से एक नया बनाने के लिए जो सबसे उत्तम तप कहा गया है, उसे चांद्रायण तप कहा गया है। धौलाधार पहाड़ियों के मध्य व्यास नदी के तट पर प्रकृति के उस सुंदर सुरम्य वातावरण में तप करने का सुंदर अवसर है हम सभी के लिए। 22 मई से लेकर के 6 जून 2021 तक के लिए ये सुंदर अवसर है। इसमें आप लोग पधार सकते हैं, इसका लाभ ले सकते हैं। दूसरा मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ, जो पाँच दिवस के लिए ही साधना करने के लिए आना चाहते हैं तो इस बार साधना बहुत ही अलग तरह की साधना हो रही है, जिसमें कुंडलिनी जागरण से लेकर के समस्त चक्रों के जागरण की विधि सिखाने के साथ साथ में हम अपने सौभाग्य चक्र को किस तरह से जागृत कर सकते हैं और अपने दसवें द्वार तक अपनी चेतना को कैसे पहुंचा सकते हैं, जिससे जन्म भी सुधरे और मरण भी सुधरे। तो यह चक्र साधना, कुंडलिनी शक्ति के जागरण की साधना और सौभाग्य प्राप्ति के लिए सौभाग्य ध्यान का सुंदर अवसर होगा, जिसके लिए पाँच-पाँच दिन के ये कैंप चलेंगे। मैं आमंत्रित करता हूँ आप सभी को कि आप आइए और इसमें भाग लीजिए।